नमस्कार दोस्तों, the 10 minute show आपका हमारा फेवरेट। पिछले कुछ दिनों से हमने एक टीसीएस का एसएससी का पैटर्न देखा। मुद्दा कोई भी हो, स्पोर्ट्स पूछेगा। अभी मैं आपको एग्जांपल दूं, एक सितंबर से लेकर के अब तक जो एमटीएस का पेपर हो रहा है या जो सीजीएल सीएचएसएल प्रीवियस ईयर हुआ, ये आपसे पूछा ही पूछा। और आज के जो ट्रॉफी है खेल संबंधी, मैं एक बात बता दूं, जितने लोग लाइव हो, आज की पीडीएफ इतनी महत्वपूर्ण है जितनी आज से पहले जी ट्वेंटी की रही होगी। क्योंकि एक बार शायद जी ट्वेंटी न दे, लेकिन ऐसा कोई पेपर भारत का वनडे एग्जाम का नहीं बनता जिसमें स्पोर्ट्स का स्टैटिक जीके नहीं आता। तो मैं कोई समय नहीं गंवाना चाहूंगा, एकदम to the point TCS pattern पे स्टैटिक जीके स्पोर्ट्स शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, अड्डा का ऐप डाउनलोड कर लेना, मैं यहीं पे पीडीएफ की लिंक दे करके जाऊंगा। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा। अरे तिरंगा आ गया तो पहले तो सैल्यूट होगा, ठीक है ना, उसके बाद क्वेश्चन आएगा। तिरंगे से बड़ी कोई चीज नहीं यार, तिरंगे को सब हमेशा सम्मान दिया करो। तो most important 50 MCQ related to sports, ठीक है, सब लोग रेडी? और मैं उम्मीद करता हूं कि सबका 40 प्लस सही होना चाहिए। पहला क्वेश्चन, ये कौन सा आ गया? Today's topic important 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 है, रुको मैं भेज लेता हूं, तुम लोग मजा लो इतना देर में कि हाँ सर बहुत मजा आ गया, ठीक है ना, तुम लोग थोड़ा सा मजा ले लो, मैं भेज के अभी दे देता हूं। <clears throat> कभी कभार होता क्या है जीवन में गड़बड़ा जाता है व्यवस्था, तो ये गड़बड़ा गया है, रुको मैं भेज रहा हूं। तब तक तुम लोग जरा हमको ये बता दो, तो अभी ये जो यूएस ओपन हुआ है उसमें महिला एकल का खिताब किसने जीता है? जो बता दे पांच रुपया नगद इनाम नहीं दूंगा। बताओ तो जरा, महिला एकल का खिताब किसने जीता है? सोच समझ के बताना, महिला एकल का खिताब किसने जीता है? पीसीआरवाईटी, जल्दी से बताओ। इसको मैं अभी कट के मुंह बा दिए ना तुम लोग भाई नालायक कहीं के, ठीक है रुको, आ, ये कट हो जा भाई, ये कट हो गया। और अब वो आ रहा है, देखो क्या परसेंट हुआ, देखो ये तोता है, भेज रहा है, ले ले ले, कुदा रहा है, आ ही रहा है, आजा जल्दी आजा, आ गया क्या? फादर ऑफ डिफरेंट फील्ड नाम से आया है, हट। हाँ अब देखो इसमें थंबनेल दूसरा लगा होगा, बस तुम लोग कहोगे गुरुजी गड़बड़ा गया, हई का, रुको अभी बता रहे हैं ना तुम्हारा खेल हम। और ये आया, हेडिंग के ऊपर मत जाना। अब बताओ किस खेल प्रतियोगिता को सिंगापुर ओपन के नाम से जाना जाता है? पहला क्वेश्चन, मैं टाइम यहां से काउंट करूंगा, ठीक है, दो मिनट से। बताओ सिंगापुर ओपन के नाम से किस खेल को जाना जाता है? रटे रहिएगा, सिंगापुर ओपन के नाम से किस खेल को जाना जाता है? तो आपके ए ऑप्शन बैडमिंटन को जाना जाता है, ठीक है ना। सिंगापुर का प्राचीन नाम क्या हुआ करता था? तो टेमासेक हुआ करता था। अगला क्वेश्चन, ओमेगा मिशन हिल्स विश्व Cup किस खेल से संबंधित है? जो तुम आंसर कर लो ना, मैं लिख करके दे रहा हूं ना, हर पेपर में एक नंबर पाओगे। Omega mission hills, omega mission hills का संबंध गोल्फ से है। और मैंने तुमसे एक चीज अभी पूछा था ना, कोको गॉफ, कोको गॉफ का संबंध, ये सर यूएस ओपन जीत करके बैठी हैं 2023 की, मात्र 19 साल की लड़की हैं, उन्नीस के साथ बाद ये पहली महिला है जिन्होंने ये जीता। इनसे पहले सेरेना विलियम्स जीती थी, जिनको ब्लैक ब्यूटी कहा जाता था। भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतरराष्ट्रीय मैच किस देश के साथ और किस वर्ष खेला था? हाँ, क्रिकेट के तो हम लोग बड़के पापा बने रहते हैं, लेकिन क्रिकेट का जन्मदाता इंग्लैंड है और भारत ने भी पहला मैच इंग्लैंड के ही साथ खेला था 1975 में। अपूर्वी चंदेला, अंजलि भागवत, मनु भाकर और सौरभ चौधरी किस खेल से संबंधित? पैटर्न समझना। ये सीजीएल का क्वेश्चन था, ये सीएचएसएल का क्वेश्चन था, ये एमटीएस में था और ये जीडी में था। मैंने चारों को एक जगह कर दिया कि लो ये है the 10 minutes हो, तो राइट आंसर बनेगा शूटिंग। अगला, निम्नलिखित में से किस खेल से आगा खान ट्रॉफी का संबंध है? आगा खान, आगा खान ट्रॉफी का संबंध है जंपिंग, दिखाओ जंपिंग, ठीक है ना, सो जंपिंग, स्नो जंपिंग से संबंधित है, स्नो जंपिंग से। अगला, फीफा फुटबॉल विश्व Cup आमतौर पर कितने वर्षों के बाद आयोजित किया जाता है? फीफा फुटबॉल विश्व Cup आमतौर पर सर ये आयोजित किया जाता है चार वर्षों पर। अभी 2022 में हुआ है, जिसका विजेता कौन है? अर्जेंटीना। किस खेल की प्रतियोगिताएं तकनीकी स्क्वाट, बेंच प्रेस और डेडलिफ्ट है? बताओ किस खेल प्रतियोगिता में स्क्वाट, बेंच प्रेस और डेडलिफ्ट है? सर राइट आंसर है पावर लिफ्टिंग। वो नहीं ऐसे ऐसे करके उठाते हैं, that is the power lifting. Water polo में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी खेलते हैं? वाटर पोलो में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी खेलते हैं? सात खेलते हैं। भारत के लिए ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में पहला रजत पदक किसने जीता था? पहला रजत पदक किसने जीता था? पहला रजत पदक मे, मेजर आर एस राठौर ने जीता था। निम्नलिखित में से आपके कौन सा पुरस्कार खेल क्षेत्र से संबंधित नहीं है? अर्जुन, द्रोणाचार्य, ध्यानचंद, सर नॉर्मन बोरलॉग, ये तो कृषि के क्षेत्र से है। अगला, शतरंज के खेल की उत्पत्ति कहां हुई थी? शतरंज के खेल की उत्पत्ति भारत में हुई थी, फिर बाद में माना गया कि वो फारस शिफ्ट हो गई थी। अगला, बास्केटबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? बास्केटबॉल प्रत्येक पक्ष में होते हैं मेरे लल्ला पांच खिलाड़ी। निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट में नहीं दी जाती है? क्रिकेट में सर, क्रिकेट में नहीं दी जाती है एसेज। ये जो राख है ये क्रिकेट में कोई ट्रॉफी नहीं है, एसेज एक श्रृंखला का नाम है, ठीक है ना। राइडर Cup, रणजी ट्रॉफी, ये सब ट्रॉफी है, जबकि एसेज एक श्रृंखला है जो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड वाले खेलते हैं, ये ट्रॉफी नहीं है। फुटबॉल के खेल में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? गोल पोस्ट फुटबॉल के सर गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है सी ऑप्शन 24 फीट। सेरेना विलियम्स शीर्ष रैंकिंग वाली खिलाड़ियों में से एक हैं, किस खेल के? सर सेरेना विलियम्स खेलती हैं टेनिस। अगला, क्रिकेट के बल्ले के अधिकतम अनुमानित, ये आपके प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस हैं, तो इससे आपको गेस होगा कि स्टैटिक जीके स्पोर्ट्स का आता और हूबहू यही क्वेश्चन बार बार दोहराए जाते हैं। इसलिए मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आज की पीडीएफ के सारे आंसर को रट जाना। ये थोड़ा ओल्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना, ओल्ड है। द्रोणाचार्य पुरस्कार सर खेल के गुरुओं को दिया जाता है और पांच लाख रुपए दिया जाता है जो गुरु होते हैं। गीता सेठी का संबंध किस खेल से है?
गीता सेठी। सर गीता सेठी का संबंध है बिलियर्ड से। अगला, ओलंपिक पदक पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? बताइएगा। ओलंपिक पदक पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ओलंपिक पदक पाने वाली पहली भारतीय महिला है कर्णम मलेश्वरी। सात महत्वपूर्ण समुद्रों को पार करने वाली पहली महिला, सात महत्वपूर्ण समुद्रों को पार करने वाली पहली महिला है बुला चौधरी। चार फीफा बैलन डी ओर के विजेता और world player of the world Lionel Messi का संबंध किस देश से है? सर अर्जेंटीना के फुटबॉल टीम के कप्तान हैं। किस भारतीय क्रिकेटर ने वनडे वंडर्स पुस्तक लिखी है? अभी जो एमटीएस का एग्जाम हो रहा था एसएससी का, उसमें हर शिफ्ट में एक लेखक और एक क्रिकेट से संबंधित आया था। वनडे वंडर्स लिखा है लिटिल मास्टर ने, जबकि सचिन तेंदुलकर जी को मास्टर ब्लास्टर कहा जाता है, लिटिल मास्टर सुनील गावस्कर जी को कहा जाता है। भारत के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर दिए गए ऑप्शन में परिमार्जन नेगी हैं। एशियाई खेलों में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? स्वर्ण जीतने वाली पहली भारतीय महिला कमलजीत संधू। डर्बी Cup खेल किस खेल से संबंधित है? जिसको भी इस क्लास की पीडीएफ चाहिए, एक ऐप की लिंक लगी हुई है, ऐप डाउनलोड कर लो, पीडीएफ यहीं दे के जाऊंगा, बाद में मत कहना कि सर ने पीडीएफ नहीं दिया। जिसके पास भी ऐप का लिंक रहेगा उसको पीडीएफ मिल जाएगी। देखो वो ऐप का लिंक लगा हुआ है चैट बॉक्स में। टी पार फ्लैग स्टिक निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? बताओ सर। टी पॉइंट ये होता है आपके गोल्फ, जहां से नहीं गोल्फ का बॉल मारते हैं, जहां पहली बार ऐसे बॉल रखा है उठा के मारे, वो जो पॉइंट होता है दैट इज टी पॉइंट, ठीक है ना। अगला, सुब्रतो Cup किस खेल से संबंधित है? सुब्रतो सर, सुब्रतो Cup संबंधित है फुटबॉल से। अगला, cue ball, break shot, pool table निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े संबंधित हैं? ये देखो, ये अलग अलग, ये सीजीएल का था, ये जीडी का था, ये एमटीएस का था, मैंने तीनों को एक जगह किया। इनडायरेक्टली मैं एक क्वेश्चन में तुम्हें तीन क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं, ये मेरा तरीका है थोड़ा सा कि भैया इस तरीके से करूंगा तो ज्यादा क्वेश्चन कवर होंगे। एक कबड्डी टीम पे आमतौर पे कितने खिलाड़ी होते हैं? आमतौर पे सात, सेवन प्लेयर्स होते हैं। खेल में गैम्बिट शब्द का प्रयोग किया जाता है किस खेल में? तो गैम्बिट शब्द का प्रयोग होता है शतरंज में, चेकमेट, गैम्बिट, शतरंज। बैडमिंटन किस देश का राष्ट्रीय खेल है? कई बार एसएससी रेलवे ने इसको पूछा है। बैडमिंटन सर मलेशिया का। बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? सात, आठ, नौ या फिर दस? तो बेसबॉल में होती है नौ खिलाड़ी प्रत्येक पक्ष में होते हैं। जापान का राष्ट्रीय खेल है tennis, karate, ice hockey, sumo कुश्ती। तो सर सुमो कुश्ती नहीं, सुमो देखो ना, खूब मोटे मोटे पहलवान टाइप धम से दाब देते हैं एकदम। निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को आईसीसी ने बीसवीं सदी का क्रिकेटर घोषित किया है? बीसवीं सदी का क्रिकेटर कपिल देव जी को घोषित किया गया है, ठीक है ना। बीस cricketer of the twenty century Kapil Dev ji को। नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Nehru trophy sir, Nehru trophy football से। पेशेवर गोल्फ टूर खिलाड़ियों को प्रति शॉट कितना समय आवंटित किया जाता है?
अब ऐसे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे नहीं। प्रति साठ डी ऑप्शन 45 सेकेंड। ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय कौन थे? इस टॉपिक को इग्नोर कर देना जो ऊपर लिखा हुआ है पर्यावरण जैव विविधता, ठीक है ना, वो हेडिंग मुझसे मिटी नहीं है, जल्दीबाजी में हो गया है। बाकी आप कंटेंट पे ध्यान दें। पीटी उषा। आगा खान Cup किससे संबंधित है? जिसके जिसके पास अड्डा का ऐप होगा उसको अभी पीडीएफ मिल जाएगी। जिसके पास अड्डा का ऐप नहीं है, ऊपर चैट बॉक्स में एक लिंक दी हुई है, देखो लिखा है ना डाउनलोड अप्पा अड्डा ऐप, वो 20-25 एमबी लल्ला डाउनलोड कर लो और देखना अभी ये पीडीएफ तुम्हें नंबर दो दो नंबर हर एग्जाम में दिलवाएगी। तीरंदाजी में लक्ष्य का आकार क्या होता है? तो सर तीरंदाजी में लक्ष्य का नहीं, वो गोल सा होता है ऐसे करके मारते हैं। राइडर Cup किस खेल से संबंधित है? राइडर Cup किस खेल से संबंधित है? Sir Ryder Cup A option golf से संबंधित है। तो ये था आपका the 10 minute show, ठीक है ना। इस क्लास की पीडीएफ आपको कहां से मिलेगी? तो सर अड्डा के ऐप से मिलेगी। जल्दी से अड्डा का ऐप डाउनलोड करो, मैं आपको पीडीएफ दे दूं। वहां पे अभी लिंक लगवाने जा रहा हूं, ठीक है ना, जल्दी से एक बार डाउनलोड करो। और सुबह आठ बजे कल हम लोग करंट अफेयर में मिलेंगे, डेली सुबह आठ बजे करंट अफेयर में मिलेंगे, ठीक है ना। और इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। तो जल्दी से सर लिंक लगा दीजिएगा, <clears throat> वो लिंक लगने जा रही है, लिंक लगने जा रही है, ले लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लगवा दूंगा, अभी लिंक से पीडीएफ ले लो। ये लग गई, देखो अपडेट करो, देखो पीडीएफ की लिंक लग गई है चैट बॉक्स में, ठीक है ना, पीडीएफ की लिंक लग गई है चैट बॉक्स में, पीडीएफ की लिंक लग गई है। ऑल द बेस्ट, सभी लोग अपना ध्यान रखना, वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर लो, देखो मैंने लगवा दिया है, ठीक है। टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत, जल्दी से डाउनलोड कर लो, मैं जा रहा हूं, ठीक है। टाटा बाय बाय, जय हिंद जय Bharat, thank you, bye bye, take care, bye bye, धन्यवाद।